अब राशन बांटने की ज़िम्मेदारी संभालेंगे स्वयं सहायता समूह। वहीं जनपद रामपुर में स्वयं सहायता समूह को और ज़्यादा आत्मनिर्भर बनने की दिशा में एक कदम और आगे बढ़ाया गया है। अब उनको ग्रामीण इलाके में राशन वितरण की ज़िम्मेदारी सौंपी जाएगी। इसका चयन खुली बैठकों के ज़रिए किया जाएगा। वहीं प्रशासन ने वरीयता के आधार पर राशन कार्ड की दुकानों के आवंटन में स्वयं सहायता समूह को वरीयता देने की कवायद शुरू कर दी है। वहीं सरकार महिलाओं को आत्मनिर्भर बनाने पर ज़ोर दे रही है। इसके लिए लगातार कदम उठाए जा रहे हैं। इसी क्रम में अब ग्रामीण इलाकों में गठित स्वयं सहायता समूह को एक और नई ज़िम्मेदारी सौंपने का फैसला किया गया है। इस फैसले के अनुसार अब स्वयं सहायता समूह से जुड़े लोगों को प्राथमिकता के आधार पर राशन वितरण की ज़िम्मेदारी सौंपने का फैसला किया गया है। इसके लिए प्रशासन की ओर से प्लान तैयार कर लिया गया है। तैयार किए गए प्लान के अनुसार राशन की रिक्त दुकानों का खुली बैठकों में राशन विक्रेता का चयन होगा, जिसमें सबसे पहले स्वयं सहायता समूह को प्राथमिकता देते हुए इसका चयन किया जाएगा। इसके लिए जिलाधिकारी अनंजनी कुमार सिंह ने सभी एसडीएम व आपूर्ति विभाग को आदेश जारी कर दिया है। साफ किया गया कि राशन वितरण की ज़िम्मेदारी स्वयं सहायता समूह को दी जाए ताकि समूह आत्मनिर्भर बन सके। ट्रेन में यात्रियों से जबरन वसूली पर किन्नर गिरफ्तार। वहीं जनपद रामपुर में ट्रेन में यात्रियों से जबरन वसूली करने के मामले में आरपीएफ ने किन्नर को गिरफ्तार कर लिया है। वे यात्रियों को परेशान कर रही थी और यात्रियों से अभद्रता भी की जा रही थी। हेल्पलाइन पर शिकायत करने के बाद आरपीएफ एक्शन में आ गई और किन्नर को पकड़ लिया। वहीं फिरोजाबाद से धनबाद के लिए किसान एक्सप्रेस जा रही थी। ट्रेन के जनरल कोच में कुछ यात्री सवार थे, जहां एक किन्नर पहुँच गई। उसने यात्रियों से पैसा मांगना शुरू कर दिया। कुछ यात्रियों ने उसे पैसे दे दिए, जबकि कुछ पैसा देना नहीं चाहते थे। ऐसे यात्रियों से किन्नर ने अभद्रता शुरू कर दी। यात्री परेशान हो गए और उन्होंने रेलवे की हेल्पलाइन पर कॉल कर शिकायत कर दी, जो रामपुर आरपीएफ थाने को भेज दी गई। कुछ ही देर में ट्रेन रामपुर प्लेटफार्म नंबर दो पर रुकी, जहां पहले से आरपीएफ इंस्पेक्टर राकेश कुमार यादव इंतजार कर रहे थे। ट्रेन रुकते ही आरपीएफ ने कोच को घेर लिया। वहीं तलाश कर किन्नर सीमा को हिरासत में ले लिया। उसे थाने ले जाया गया, जहां उसके खिलाफ कई धाराओं में रिपोर्ट दर्ज की गई। इसके बाद आरपीएफ ने किन्नर को मुरादाबाद रेलवे कोर्ट में पेश किया, जहां से उसे जेल भेज दिया गया। आरपीएफ इंस्पेक्टर राकेश कुमार यादव ने बताया कि किन्नर सीमा मुरादाबाद की निवासी है, जिसे जेल भेज दिया गया है। व्यापारियों की समस्याओं का प्राथमिकता से निस्तारण। वहीं जनपद रामपुर के अपर पुलिस अधीक्षक अरुण कुमार सिंह ने व्यापारियों को भरोसा दिलाया कि उनकी समस्याओं का निस्तारण प्राथमिकता से कराया जाएगा। वहीं पुलिस लाइन में व्यापारियों के साथ आयोजित गोष्ठी में बोल रहे थे। अपर जिलाधिकारी गोष्ठी में शहर के कई व्यापारी शामिल हुए। व्यापारी नेता भी पहुँचे। अपर पुलिस अधीक्षक ने उनकी समस्याओं को सुना और संबंधित थाना प्रभारियों को समस्याओं का समाधान कराने के निर्देश भी दिए। व्यापारियों की सुरक्षा दिए जाने का आश्वासन भी दिया। साथ ही इस दौरान क्षेत्र अधिकारी नगर विद्या किशोर, प्रभारी व्यापारी सुरक्षा प्रकोष्ठ रूपेंद्र कुमार गोंड, व्यापारी नेता शैलेंद्र शर्मा आदि मौजूद रहे।
स्ट्रीट वेंडर्स योजना के तहत सात लाभार्थियों को दिए चेक। वहीं प्रधानमंत्री स्वनिधि ऋण योजना के अंतर्गत प्रधानमंत्री की वर्चुअल कॉन्फ्रेंस का सजीव प्रसारण विकास भवन सभागार में किया गया। वहीं जनपद रामपुर में इस अवसर पर जिलाधिकारी ने सात लाभार्थियों को चेक प्रदान किए। उन्होंने कहा कि इस योजना में स्ट्रीट वेंडर्स को बिना किसी गारंटी के दस हजार रुपये का ऋण प्रदान किया जाता है। इसके पीछे सरकार की मंशा है कि वे अपने रोजगार को बिना किसी बाधा के संचालित रख सकें। ये योजना कैश बैंक सुविधा के माध्यम से विक्रेताओं को डिजिटल लेन देन के लिए भी प्रोत्साहित करती है। उन्होंने सात लाभार्थियों को चेक प्रदान किए। वहीं जिलाधिकारी ने बताया कि इस योजना में वर्ष 2020-21 के लिए पंद्रह हजार नौ सौ तिरसठ का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। इसके सापेक्ष सोलह हजार एक सौ छब्बीस पद विक्रेताओं को चिन्हित करते हुए बारह हजार पाँच सौ अड़सठ लोगों को प्रमाण पत्र भी वितरित किए जा चुके हैं। इसके लिए दस हजार आठ सौ अठहत्तर ऑनलाइन आवेदन पत्र प्राप्त हुए हैं, जिनमें से बैंकों द्वारा सात हजार तीन सौ नौ आवेदन पत्रों का स्वीकृति प्रदान की जा चुकी है तथा चार हजार छः सौ तिरसठ लाभार्थियों के खाते में धनराशि भेजी जा चुकी है।